आरक्षण का सच। डॉक्टर ऋषिकेश मीना लिखते हैं, आरक्षण की वजह से ही देश बर्बाद हुआ है। यदि आप मानते हो कि आरक्षण की वजह से ही देश बर्बाद हुआ है तो फिर यह पोस्ट सिर्फ आपके लिए है, ज़रूर पढ़ें। लश्कर भी तुम्हारा है, सरदार भी तुम्हारा है, तुम झूठ को सच लिख दो, अखबार भी तुम्हारा है। तुम जो कहो वो सच, हम जो कहें वो झूठ। मुल्क में नफरत का ऐसा तूफान मचा डाला है। कुछ बुद्धिमान बोलते हैं कि आरक्षण ने देश को बर्बाद कर दिया। अब आप बताइए कि देश आज़ाद होने के बाद चौदह व्यक्ति देश के राष्ट्रपति बने, उनमें से कितने आरक्षण वाले बने? पंद्रह प्रधानमंत्री बने, उनमें से कितने आरक्षण वाले बने? तैंतालीस उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बने, कितने आरक्षण वाले बने? उन्नीस मुख्य चुनाव आयुक्त बने, उनमें से कितने आरक्षण वाले बने? देश के जो बड़े घोटाले हुए उनमें कितने दलित घोटालेबाज हैं, बताएँ जरा। आप बताइए, भारत देश में कितने दलित लोग ऐसे बड़े कॉरपोरेट घराने के व्यवसायी हैं जो कि इस देश की अर्थव्यवस्था को प्रभावित करते हैं? अब आप बताइए कि देश को बर्बाद कौन कर रहा है? अगर संभावित ब्लैक मनी वालों की लिस्ट देखें तो कोई आरक्षण वाला नज़र नहीं आता, तो फिर देश को बर्बाद कौन कर रहा है? जितने लोग बैंकों का रुपया हजम करके बैठे हैं या भाग गए हैं, उनमें कितने लोग आरक्षण वाले हैं? शायद कोई नहीं। तो फिर देश को बर्बाद कौन कर रहा है? बड़े बड़े ठेकेदार जो सरकारी ठेके लेते हैं, रोड बनाते हैं, सरकारी बिल्डिंग बनाते हैं, उनमें कितने आरक्षण वाले हैं? तो जवाब मिलेगा एक या दो प्रतिशत। तो फिर इस देश को बर्बाद आरक्षण कर रहा है या मेरिट वाले? जब ब्लैक मनी लिस्ट में एक भी नाम रिजर्व कैटेगरी के लोगों का नहीं है, सारे जनरल हैं, फिर भी कुछ बेवकूफ़ कहते हैं कि देश को reservation वाले बर्बाद कर रहे हैं। सच में इससे बड़ा जोक कोई हो ही नहीं सकता। बोफोर्स तोप घोटाला, कॉमनवेल्थ घोटाला, आदर्श सोसाइटी घोटाला, सत्यम घोटाला, कालाधन घोटाला, स्टाम्प घोटाला, यूरिया घोटाला, चारा घोटाला, सुखराम टेलीकॉम घोटाला, शेयर घोटाला, चीनी घोटाला, बहुत लंबी सूची है इन घोटालों की। ये सभी घोटाले क्या आरक्षण प्राप्त वालों ने किए हैं? बताएँगे इसमें किसी दलित का नाम? कब तक बेवकूफ़ बनाते रहोगे? और हाँ, फिर भी हम लोग अपने हुनर और काबिलियत से थोड़ा आरक्षण का सहारा पाकर क्या कामयाब होने लगे? आपके पेट में मरोड़े उठने लगी। जिनको अपनी थोथी मेरिट पे घमंड है और आरक्षण से परेशानी है, वो अपने बच्चों को पाँच साल तक वहाँ पढ़ाएँ जहाँ गरीब बच्चे अभावों में रहकर पढ़ते हैं। फिर देखना सारी मेरिट हवा ना हो जाए तो कहना। और यदि कुछ तथाकथित उच्च वर्ग के लोग ये कहते हैं कि वो किसी से भेदभाव नहीं करते, तो उनसे एक ही सवाल, क्या वह दलित परिवार से रोटी बेटी का रिश्ता करने को तैयार हैं, जातियाँ खत्म करने को तैयार हैं? अगर नहीं तो फिर मान लीजिए अभी आरक्षण खत्म नहीं होना चाहिए। निवेदन एवं आग्रह समस्त एस सी एस टी समाज।
आपको सिर्फ दस लोगों को यह मैसेज फॉरवर्ड करना है और वो भी दूसरे दस लोगों को फॉरवर्ड करें। इस प्रकार वन इक्वल टेन लोग या टेन लोग अन्य लोगों को मैसेज करें और इस प्रकार आपको बस एक कड़ी जोड़नी है। देखते ही देखते पूरा देश जुड़ जाएगा।